दोस्तो ये है दा All New 2022 Bajaj Domino 250 का Racing Red Color इस बाइक में क्या क्या features देखने को मिलती है mileage और top speed कितनी है इसकी on road कीमत कितनी है अगर आप इस बाइक को finance कराते हो तो इसको लेने के लिए आपको कम से कम कितनी down payment करनी पड़ेगी एक साल से चार साल तक की कितनी कितनी ये माई आपको देने पड़ सकती है इस बाइक को लेने के लिए सारे जानकर है आपको इस वीडियो में मिलने वाली है तो end तक ज़रूर देखना और अगर आप चनल पे नए हो तो please चनल को subscribe ज़रूर करना ताकि इसी तरह की bike related informative वीडियो मीस न हो जाए और अगर आप लोगों को बाजाज की कोई भी bike की price जनना हो तो इस्क्रीन पे आ रहे हैं नमबर पे call कीजिए सोरूम की सारी details description box में दिया हूँ Go check it out सबसे पहले इसका front section देख लेते है यहाँ पर आपको glossy black color में wind shield दिया है नमबर पेड लागानी की जगा Dominar 400 and 250 में सबसे ज़्यादा bright LED headlight का setup मिल जाता है Split type DRL देखनों का मिल जाती है और middle में high beam और low beam का setup दिया है जो की reflector based है साइड में red color में sticker ring दिया गया है इसका mudguard अगर देखो Dual tone color में है सामने की तरफ glossy red color के यूज हुआ है और पीछे का portion matte black color में दिया है और यह mudguard काफी बड़ी दी गई है यहाँ पर आपको silver color में upside down fox suspension देखने को मिल जाती है जिसका travel है 135 mm इसका alloy का design देखिए इसमें 100 by 80 section का tire यूज हुआ है और इसका tire size है 17 inches दोस्तो अब इधर चले आते हैं इसका disc brake देख लेते हैं इसमें 300 mm diameter का disc brake देखने को मिलता है जो dual channel ABS के साथ आते है बाइपरी कमपनी की brake caliper यूज हुआ है जो बहुती बाड़ी आ ब्रेकिंग प्रोबाइट करता है इस बाइक को दूर से देखने पर आपको काफी बलगी और मस्कूलर सा बाइक लगेगी जैसे कि ये touring bike है फिर भी इसका ground clearance बहुती कम है 157 mm और इसका wheelbase है 1453 mm और इस बाइक का seat height है 800 mm इसलिए 5 foot या फिर 6 foot का बंदा आराम से इस बाइक को चला पाएगा टैंक की उपर डॉमिनर की 3D badging दिया है इसमें आपको बहुत साथी silver color की stickering देखने को मिल जाती है टैंक की दोनों side में आपको इसी तरह की matte black color में fiber का use हुआ है silver color finish दोस्तों इसका fuel tank की बढ़े मता हूँ तो इसमें आपको पहले जाए सही 30 liters का fuel tank दिया है जिसका mileage है लगभग 35 के आसपास इसमें आपको tank pad भी मिल जाता है company fitted Dominar 250 and 400 दोनों में इस split seats दिया है जो काफी comfortable है long ride के लिए सीड में Dominar की branding दोस्तों आप इसका engine specific के साँ जान लेते है इसमें 248.8cc single cylinder 4 valves liquid cool engine मिल जाती है जिसका maximum power है 26.63 brake horsepower and 23.5 newton meter का maximum torque निकल थी है ये engine ये 6-speed gearbox के साथ आते है और इस bike का top speed है 132 km per hour इस bike में liquid cool engine यूज हुआ है इसलिए यहाँ पर आपको एक radiator भी देखने को मिल जाती है 6-speed gearbox की instruction इसमें side-strand engine cut-up sensor भी मिल जाती है rider foot peg black color में काफी मजबूत brilliant foot peg देखने को मिलता है sari guard भी इसमें company provide किया है domino 250 की 3D bashing black color में grab handle दिया है जो काफी मजबूत है इस bike का fit and finish काफी बढ़िया दी गई है इसका पीछे का looks same domino 400 जैसा ही है यहाँ पर split type LED tail light देखने को मिल जाती है इसमें काफी बड़ी और चौड़ी माटगाट देखने को मिल जाती है जो एक touring bike के लिए बहुत ही बड़ी आफ features है इसमें LED में turn indicator मिल जाती है जो थोड़ी flexible के साथ आते है LED में number plate light दिया है number plate लागानी की जगा और पीछे आपको एक reflector भी देखने को मिल जाती है अब इसका दूसरी side चले आते है इस bike का पीछे का tire section है 130 by 70 और tire size है 17 inches इसका दोनों tire ही tubeless and radial tire के साथ आते है इसका rear disc brake का size है 230 mm जो बाइबरी company की single piston caliper के साथ दिया है और front disc four piston के साथ आते है इसमें dual barrel exhaust देखने को मिल जाती है black color में pillion foot peg इसका rear suspension की बाड़े में बता हूँ तो यहाँ पर multi strip adjustable monosock with nitrox suspension दिया है nitrox का tank rider foot peg aluminum brake lever copper color में बजाज की logo coolant leveler यहाँ पर coolant डालने के लिए cap दिया है जिससे आप coolant डाल सकते हो नीचे आपको black color में engine guard देखने को मिल जाती है जिसका उपर red color की stickering दिया हुआ है दोस्तों इसमें KTM के जाए साई wave की मिल जाती है चलो आप चावी को on करके इसके instrument cluster देख लेते है इसमें पहले जाए साई fully digital instrument cluster देखने को मिलता है जो दोनों पार्ट में divide है यहाँ पर बड़ी सी rpm meter उपर odometer speedometer time इस तरह fuel gauge देखने को मिल जाती है नीचे आपको neutral light low oil indicator turn signal light rpm limiter light इस साइड आपको headlight का high beam low beam switch pass switch काफी bright headlight मिलता है इसमें indicator और नीचे horn का button दिया है राइट साइड में red color का engine kill switch नीचे hazard and self start का button दिया है यह सारी switches pulser की हर गारियों की तरह ही illuminated मिल जाएग काफी stylish mirror देखने को मिल जाती है यहाँ पर टैंक की उपर इस छोटी सी डिस्प्ले में engine malfunction signal low fuel indicator low battery indicator बजाच का logo side stand signal light ABS signal light यह सारी light है यहाँ पर मिल जाएगी अब इस बाइक का on road price and finance की बाड़े में जान लेते हैं अब ही इस ही सोमाए मतलब October 2022 में कोलकाता में इसका on road price है 2,11,000 रुपीज अगर इस बाइक को finance कराते हो तो 50,000 रुपी डाउन पेमेंट करने पर 12 माहिने की यह माहिए आएगी 14,062 रुपीज अनली 18 माहिने की यह माहिए आएगी 9,583 24 माहिने की यह माहिए आएगी 7,346 30 माहिने की यह माहिए आएगी 6,000 रुपी 36 माहिने की यह माहिए आएगी 5,113 अनली 48 माहिने की यह माहिए आएगी 4,002 की जो बाइक फाइनन्स में डॉकुमेंट से लगेगी वो सारी डिटर स्क्रीन पे आ रही है दोस्तो वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट से बताए आज के लिए बस इतना ही जैहिंद बंदे मातरम